या देवी सर्वभूतेश शक्ति रूपेल संस्थिता नमस्तसे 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 नमो नमहा नौरात्री अर्थात नौरातें इन नौरातों और दस दिनों के दौरान देवी के अलग-अलग नौरूपों की पूजा की जाती है नौरात्र में आठमे दिन यानी अश्टमी थी महागौरी शक्ति की पूजा को समर्पित है नाम से ही प्रकट है के इनका रूप पूर्णता गौरवर्ण है इनकी उपमा शंक, चंद्र और कुंद के फूल से दी गई है शुपुराण के अनुसार महागौरी को आठ साल की उम्र में ही अपने पूर जन की घटनाओं का आभास हो गया था इसलिए उन्होंने आठ साल की उम्र से ही भगवान शिव को पति रूप में पाने के लिए तपस्या शुरू कर दी थी इसलिए अश्टमी के दिन महागौरी का पूजन करने का विधान है इस दिन मा की पूजा में दुरगा सप्षती के मध्यम चरित्र का पाठ करना विशेश भलदाई होता है महागौरी के सभी आभूशन और वस्त्र श्वेत हैं इसलिए उन्हें श्वेतामबर धरा कहा गया है चार भुजाएं हैं और वाहन वर्शब है इसलिए वर्शार रूठा भी कहा गया है उनको माता महागौरी की पूरी मुद्रा बहुत शान्थ है पति रूप में श्व को प्राप्त करने के लिए महागौरी ने कठोर तपस्या की थी इसी वज़ा से उनका शरीर काला पढ़ गया था लेकिन तपस्या से प्रसंद होकर भगवान श्व ने उनके शरीर को गंगा के कहलाई मा महागौरी को शिवा भी कहा जाता है इनके एक हात में दुर्गा शक्ति का प्रतीक त्रशूल है तो दूसरे हात में भगवान शिव का प्रतीक डमरू है अपने सांसारिक रूप में महागौरी उज्वल कोमल श्वेत वर्णी और श्वेत वस्त्रधारी और चतर उनके एक हाथ में त्रशूल और दूसरे हाथ में डमरू है तो तीसरा हाथ वर मुद्रा में है और चौथा हाथ एक ग्रहस्त महिला की शक्ति को दर्शाता है। कई कथाएं प्रचलित हैं एक कथा के अनुसार मा महागौरी ने देवी पारवती रूप में भगवान शिव को पती रूप में प्राप्त करने के लिए कठोर तपस्या की थी। एक बार भगवान भोलेनात ने पारवती जी को देख कर कुछ कहा जिससे उनका मन आहत होता है औ इस प्रकार वर्षु तक कठोर तपस्या करने पर जब पारवती जी नहीं आती है तो पारवती को खोशते हुए भगवान शिव उनके पास पहुशते हैं वहां पहुचकर उन्होंने देखा कि पारवती जी उनका रंग अत्यंत ओचपूर्ण है उनकी छटा चांदनी के सम धवल दिखाई पड़ रही है उनके वस्त्र आभूशन से प्रसंद होकर देवी उमा को गौरवन का वो वर्दान देते हैं महागौरी रूप में देवी करुणा मई स्नेह मई शांत और म्रदल देखती हैं महागौरी से सम्मंदित एक अन्यक अथा भी प्रचलित है जिसके एक सिंग काफी भूखा था वो भोजन की तलाश में वहाँ पहुचा जहां देवी उमा तबस्या कर रही थी देवी को देखकर सिंग की भूख बढ़ गई परंत वो देवी के तबस्या से उठने का इंतजार करते हुए वहीं बैठ गया इस इंतजार में वो काफी कमजोर ह गया देवी जब तब से उठी तो सिंग की दशा देखकर उन्हें उस पर बहुत दया आई और मा उसे अपनी सवारी बना लेती हैं क्योंकि एक प्रकार से उसने भी तपस्या की थी इसलिए देवी गवरी का वहन बैल और सिंग दोनों ही हैं महागोरी अमोग फलदाएनी हैं इनकी पूजा से भक्तों के तमाम कलुष धुल जाते हैं पूर्व संचित पाप भी नश्ठ हो जाते हैं महागोरी का पूजन अर्चन उपासना आराधना कल्यानकारी है इनकी क्रपा से अलोकिक सिध्धियां भी प्राप्त होती हैं अब हम आपको बता रहे हैं माता आदे शक्त की सहायक शक्तियों के बारे में ये शक्तियां हैं 64 योगनिया जिनकी मदद से माता आदे शक्ति इस संसार का राजका चलाती है और शष्ठ के अंतकाल में ये मातर का शक्तियां वापस मा आदे शक्त में पुना विलीन हो जाती और सिर्फ मा आदे शक्त ही बचती है फिर से पुनर निर्माण के लिए 64 योगनिया समय समय पर माता दुर्गा के सहायक शक्तियों के रूप में काम करती है और दूसरे दिश्चकूर से दिखा जाए तो ये मात्रिका शक्तियां तंत्र भाव और शक्तियों से परिपूरित हैं और मुक्यता तंत्र ग्यानियों के लिए प्रमुख आकरशन का केंदर हैं दरसल ये सभी आदिशक्ति मा काली का अवतार हैं घोर नामक दयट के साथ युद्य करते हुए माता ने ये अवतार लिये थे ये भी माना जाता है कि ये सभी माता पार्वती की सकियां हैं इन 64 देवियों में से 10 महा विद्याई हैं और सिध्ध विद्याओं की भी गढ़ना की जाती हैं ये सभी आद्या शक्ति काली के ही भिन भिन आवतारी अंश हैं ये भी कहा जाता है कि समस्त योगनियों का संबंद मुक्यताह काली कुल से है और ये सभी तंत्र और योग विद्या से घनिष्ट संबंद रखती हैं समस्त योगनिया अलोकिक शक्तियों से संपन हैं प्रमकृप से 8 योगनिया हैं जिनके नाम इस्ट्रकार हैं सुर सुन्दरी योगिनी, मनोहरा योगिनी, कनक्वती योगिनी, कामेश्वरी योगिनी, रति सुन्दरी योगिनी, पद्मिनी योगिनी, नतिनी योगिनी और मधुमती योगिनी 64 योगनियों की बात करें तो उनके नाम इस प्रकार हैं जौला कामिनी, घटवार, कराकाली, सरस्वती, बिरूपा, कौवेरी, भलुका, नार सिंही, बिरजा, पिक्तान्ना, महालक्ष्मी, कौमारी, महामाया, रति, करकरी, सरप्रश्या, यक्षणी, विनाहिकी, विंध्यवासिनी, वीर कौमारी, माहेश्वरी, अंबिका, कामिनी, घटाबडी, स्तुधी, काली, उमा, नाराइनी, समुद्र, ब्रह्मिनी, जाला मुखी, आग्रेई, अदिति, चंद्रकांती, वायवेगा, चामुंडा, मूरती, गंगा, धुमावती, गांधार, सर्वमंगला, अजिता, सूर्यपुत्री, वायवीना, अघोर, और भद्रकाली, किसी भी प्रकार की मनुकामना को पूर्ण करने के लिए, इनकी साधना की जाती है, ये विधान शीघ्र भलदायक है, चौसर्य योगनियों के भारत में चार प्रमुक मंदिर हैं, दो ओडिशा में और दो मध्यो प्रदेश में, मध्यप्रदेश में एक मुरैना जिले के ठाना अरिठवरा काला में ग्राम मितावली में है, इसे एकंतेश्वर महादयो मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, इस सथ योगनियों के बारे में चर्चा की अगली कड़ी में हम बात करेंगे नव दुर्गा के नवम सरूप मा सिद्धिदात्री की और बताएंगे क्यों होती है नो दिनों तक दुर्गा पूचा यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे अनुरूद है कि सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें धन्यवाद देवी मा की किरपा आप पर सदयों बनी रहे जै मा दुर्गे